जिस हरे भरे पार्क में खेलने चाहिए, छोटे छोटे बच्चे और बूढे बुजुर्गों को टहलना चाहिए। उस पार्क में अपनी बल्लियां लगा कर पूरे पार्क में कब्जा है। और जो थोड़ी बहुत जगा बच्ची भी है वहां काई भैसों को बांदिया गया पूरा मामला तात्या टोपे के एप लॉक स्थित पार्क का है जहां पर कब्जा होने से नाराज क्षेत्रिय लोगों ने जब इसका विरोध किया तो दबंग पडोसी और उसके बच्चों ने व्रध महिला को धक्का मार कर गिरा दिया और लडाई जगडा शिरू कर दिया जिसके बाद से क्षेत्रिय लोगों में निराशा और आक्रोश व्याप्त है यहां तक ही नगर निगम के अधिकारी और क्षेत्रिय नेता कभी कभी झाकने तक नहीं आते वर्षों से ना तो साफ सफाई हुई और ना ही पानी की टंकी लगी ना हैंड पंप सही हुई और न कभजा मुक्त करेंगे ख्षेत्रिय लोगों का कहना है कि उधैभान सिंग उनका पडोसी है जिसने मंदिर और पार्क को सुसचित करने की नाम पर पूरे पार्क पर कभजा करके रखा है हम लोग भी पार्क के टेक्सपेयर हैं और हमारे बच्चे और बुजूर्गों के लि लिए प्रशांद शुक्ला की रिपोर्ट का चार्ज भी लगा बच्चे खेलते कुटते हैं यह कुछ लोगों ने कभजा कर रखा है यहां पर जानुवर बांदे जा रहे हैं जाक है और धीरे बैरिक एंडिंग कर लिए बच्चों को यहां से भगा दिया जाता है इसको ज जाए थे अपने गुजैनी के उन्हों का समाधान हो जाना चाहिए गड़्डा बंद कर देना चाहिए सामने नहीं होगा फिर भी अभी तक नहीं बंद हुआ ना देंगे हम यह संदर बना दिया पूरा तलाव सामने को कर दिया क्या करना किसी बाप का यह तो हमारा हमारा ज डाउंड है इसमें कुछ लोगों ने मिलकर मंदि अलुद आज अकलजा कर रहे हैं पारक में और मेरे घर के सामने घड़ा को दिया उसको मैंने मना किया तो मिरी माता जी के साथ धक्का मुखी और गॉलोच करी यह यहां आप पे समझी उनके लड़ों को तीन उनने करी करी म कि नहीं नहीं अभी एक इसमें आगें बीच में दो तीन लोग उन्हों ने कपजा चालू कर दिया है दो तीन मेने हो गए अच्छा अगर माली जी कपजा नहीं है उपर जाएंगे